नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम देख रहे थे सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती के अंदर पेपर फेस्ट के लिए इतिहास विषय दोस्तों, और इतिहास के अंदर आज हमारी रहेगी क्लास नंबर तीन दोस्तों, जिसके अंदर हम देखेंगे गुर्जर प्रतिहार वंश दोस्तों। गुर्जर प्रतिहार वंश की जो मंडोर शाखा है और गुर्जर प्रतिहार वंश का उद्भव कैसे हुआ, उनके बारे में हमने क्लास नंबर दो पार्ट वन gurjarpratihar vansh part one के अंदर देख लिया है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा दोस्तों। RPSC 2nd ग्रेड इतिहास पेपर फेस्ट जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसके अंदर आपको ये चीजें मिल जाएगी। भाग एक, क्लास एक और क्लास दो वहां पर मिल जाएगी। क्लास नंबर तीन है जिसके अंदर आज हम बाकी का गुर्जर जो गुर्जर प्रतिहार वंश है उसके बारे में अध्ययन करेंगे दोस्तों। तो एक बार सभी मित्रों से मेरा अनुरोध है कि जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दे सभी के पास, जिससे सभी साथी हमारे साथ जुड़ जाए, सभी के पास पहुंचना चाहिए दोस्तों। और इसी प्रकार बोल रहा हूं कि पेपर फेस्ट का संपूर्ण जो भी विषय है, जो भी टॉपिक है, इसी प्रकार आपको यहां पर करवाया जाएगा। और साथ में Kuchaman Online Classes ऐप के माध्यम से आपको नोट्स भी दे दिए जाएंगे। चलते हैं दोस्तों आज की क्लास में। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे जालोर, कन्नौज, उज्जैन के गुर्जर प्रतिहारों के बारे में दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, आप आराम से देखते जाइए, अपने आप आपके समझ में आता जाएगा। चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों नागभट वन से शुरू करेंगे। नागभट प्रथम से आज हम यहां पर शुरू करने जा रहे हैं। नागभट प्रथम सात सौ तीस ईस्वी में इन्होंने जो राजगद्दी है वो संभाली और सात सौ छप्पन तक इन्होंने गुर्जर प्रतिहार वंश का शासन किया था दोस्तों। देखिए यह है इस वंश का यानी गुर्जर प्रतिहार वंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक था। एक एक चीज जो जो क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं और जो जो क्वेश्चन आगे बन सकते हैं वो सभी मैं आपको बताता जाऊंगा। बस आप शेयर करते जाओ, लाइक करो, शेयर करो, अधिक से अधिक करो दोस्तों, अधिक से अधिक मित्र हमारे साथ जुड़ने चाहिए इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों पूछा जा सकता है कि जो गुर्जर प्रतिहार वंश है इसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक नागभट प्रथम है दोस्तों। इसने अरबों को पराजित किया। नागभट प्रथम ने क्या किया था? अरबों को पराजित किया था। इसलिए मीर भोज की ग्वालियर प्रस्तुति में इसे मलेच्छों का नाशक कहा गया है। दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, ध्यान से सुनना दोस्तों। पहला देखिए यहां पे कि जो ग्वालियर प्रस्तुति है उसके अंदर मलेच्छों का नाशक किसके लिए कहा गया है, किस राजा के शासक को कहा गया है? तो वो कहा गया है नागभट प्रथम को। दूसरा ये कि नागभट प्रथम को मलेच्छों का नाशक कौन सी प्रस्तुति में कहा गया है? तो ग्वालियर प्रस्तुति के अंदर ये कहा गया है दोस्तों।
इसी प्रशस्ति में गुर्जर प्रतिहारों को लक्ष्मण का वंशज बताया गया है। बन गया ना एक और क्वेश्चन, गुर्जर प्रतिहारों को लक्ष्मण का वंशज कौन सी प्रशस्ति के अंदर बताया गया है? ग्वालियर प्रशस्ति के अंदर। ये तीन क्वेश्चन यहां से आपके बन गए हैं दोस्तों, एक एक को याद करते जाइए। और मित्रों इतना सिलेबस करा रहा हूं, इतना सिलेबस करा रहा हूं, आरपीएससी चाहेगा तो भी क्वेश्चन बाहर नहीं दे पाएगा, इतना आप विश्वास बनाए रखिए दोस्तों। आगे चलते हैं, नागभट्ट प्रथम के बारे में और जानकारी लेते हैं। इसके दरबार को नागावलोक कहा गया। तो नागभट्ट प्रथम है, उसके दरबार को क्या कहा गया? नागावलोक। क्वेश्चन बन गया आपके लिए। बीनमाल इसकी प्रथम राजधानी थी, उज्जैन को इसने अपनी दूसरी राजधानी बनाई। पहले मंडोर हमने पढ़ लिया, मंडोर के बाद में ये कहा गए थे बीनमाल। बीनमाल तो जो नागभट्ट प्रथम है इसकी प्रथम, यानी जब उसने राजगद्दी संभाली थी तब ये बीनमाल का राजा बना था। फिर इसने अपनी जो दूसरी राजधानी है वो किसको बना लिया था? उज्जैन को। तो उज्जैन को राजधानी किसने बनाया? क्वेश्चन आया हुआ है, किसने बनाया? नागभट्ट प्रथम ने बनाया था दोस्तों। ये जालोर के गुर्जर प्रतिहारों का संस्थापक है। जालोर के गुर्जर प्रतिहारों का संस्थापक नागभट्ट प्रथम है दोस्तों, याद रखना। इसे नारायण की उपाधि धारण की। इसने क्या किया था? नागभट्ट प्रथम ने किसकी उपाधि धारण की थी? ना, नारायण की उपाधि है जो धारण की थी। तो आ गया समझ में दोस्तों, यह है नागभट्ट प्रथम। आगे चलते हैं दोस्तों नागभट्ट के बाद में वत्सराज की ओर। वत्सराज सात सौ तिरासी से सात सौ पंचानवे ईस्वी तक वत्सराज ने शासन किया था। आगे देखिए, गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक था। वास्तविक, एक तो संस्थापक होते हैं, एक वास्तविक संस्थापक, तो ये दोनों क्वेश्चन बन सकते हैं आपके सामने, याद रखना। हरिश्चंद्र संस्थापक, वास्तविक संस्थापक, संस्थापक की बात की जाए ना अगर गुर्जर प्रतिहार वंश की, तो नाम आएगा वत्सराज का। वास्तविक संस्थापक वत्सराज। इसी के समय कनौज के आधिपत्य को लेकर त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हुआ। मित्रों जो ये त्रिपक्षीय संघर्ष है इसकी इस क्लास के अंत में हम अलग से भी चर्चा करेंगे और नॉर्मल जानकारी आपको यहां पर भी दे रहा हूं। तो दोस्तों जब वत्सराज है जो कन्नौज का क्या बना, राजा बना, शासक बना, उस समय त्रिपक्षीय संघर्ष किसको लेकर, कन्नौज पर आधिपत्य को लेकर क्या हो गया था, शुरू हो गया था। त्रिपक्षीय संघर्ष आठ से आठ से दसवीं शताब्दी के मध्य लगभग 200 वर्षों तक चला। जो ये त्रिपक्षीय संघर्ष है दोस्तों, ये आठवीं शताब्दी से लेकर दसवीं शताब्दी, सॉरी मित्रों यहां पे बाय मिस्टेक है, आठवीं से नौवीं शताब्दी तक लगभग 100 वर्षों तक चला था ये। थोड़ी सी प्रिंट में मिस्टेक है तो ध्यान दे लेना। आगे देखिए दोस्तों, आगे हैं, त्रिपक्षीय संघर्ष के तीन शक्तियां प्रमुख थी। तो तीन शक्तियां कौन कौन सी? त्रिपक्षीय यानी तीन पक्ष थे, तीन और आक्रमण हो रहे थे, तो तीन शक्तियां थी। उत्तर भारत के गुर्जर प्रतिहार जो वत्सराज है यही, दक्षिण भारत के राष्ट्रकूट और बंगाल के पाल, पूर्व के पाल। दोस्तों वत्सराज ने त्रिपक्षीय संघर्ष के दौरान मुंगेर बिहार के युद्ध में पाल शासक धर्मपाल को पराजित किया और स्वयं राष्ट्रकूट शासक ध्रुव प्रथम से पराजित हुआ। इस चीज को नोट करना, इसके अंदर दो बातें आई है आपके सामने। जो ये त्रिपक्षीय संघर्ष चल रहा था इसके अंदर वत्सराज ने तो जो पाल शासक था मुंगेर बिहार का पाल शासक था धर्मपाल, इसको पराजित किया था। यह क्वेश्चन आया था कि त्रिपक्षीय संघर्ष के दौरान धर्मपाल, पाल शासक धर्मपाल को पराजित किसने किया? वत्सराज ने। लेकिन इसने तो धर्मपाल जो मुंगेर बिहार का शासक था, मुंगेर बिहार में जो युद्ध हुआ था वहां पर इसने तो पाल शासक को तो पराजित कर दिया, लेकिन खुद वत्सराज है ये राष्ट्रकूट शासक था ध्रुव प्रथम, उससे पराजित हो गया। इस चीज को नोट करना है, दोनों चीजें याद रखनी है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे देखते हैं। वत्सराज के समय जैन कवि उद्योतन सूरी ने कुवलाय माला व जिनसेन जिनसेन ने हरिवंश पुराण की रचना की। ये दो कवियों के नाम आए, पहला है उद्योतन सूरी, दूसरा है जिनसेन। ये किस राजा के समय थे? वत्सराज के समय। अब दोस्तों क्वेश्चन अगर कुछ अलग बनता है तो यह पूछा जा सकता है कि कुवलाय माला के रचयिता कौन है, के रचयिता कौन है, या हरिवंश राय हरिवंश पुराण के रचयिता कौन है। तो कुवलाय माला के तो उद्योतन सूरी है और हरिवंश पुराण के जिनसेन है दोस्तों। ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है। ओसिया का जैन मंदिर महामारू शैली, महामारू शैली मतलब गुर्जर प्रतिहार शैली में इसी के समय में बना। जो ओसिया के अंदर जैन मंदिर बना हुआ है मित्रों, आप जब मंदिर पढ़ते हैं तो उस समय आते हैं हमारे ये चीज। तो ओसिया का जो जैन मंदिर है वो वत्सराज के समय ही बना है और बना किसमें है? महामारू शैली में। तो आपके मंदिरों का ये क्वेश्चन कंप्लीट हो रहा है दोस्तों, महामारू शैली में बना है ओसिया का जैन मंदिर। ये पश्चिम भारत का सबसे प्राचीन जैन मंदिर है। पश्चिम भारत की अगर बात की जाए जैन मंदिरों की तो ओसिया का जैन मंदिर है जो सबसे प्राचीन जैन मंदिर है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, वत्सराज ने भीनमाल में राजसूय यज्ञ का आयोजन किया। ये क्वेश्चन बनता है आपके लिए कि भीनमाल के अंदर राजसूय यज्ञ का आयोजन किसने किया था? वत्सराज ने किया था दोस्तों। अब बात करते हैं वत्सराज की उपाधियों की। तो जेवराह और रणहस्तिन, जेवरा मतलब वैष्णव धर्म का अनुयायी, जेवरा और रणहस्तिन ये दो इसकी उपाधियां हैं। तो नागभट प्रथम, वत्सराज। अब आते हैं दोस्तों आगे की तरफ हम बढ़ते हैं तो हमारे सामने नागभट द्वितीय दोस्तों। नागभट द्वितीय ये आपके वत्सराज का क्या है? पुत्र है दोस्तों। इसने सात सौ पंचानवे ईस्वी से आठ सौ तैंतीस ईस्वी तक क्या किया है? शासन किया है। तो नागभट जो द्वितीय है आपके, ये किनके पुत्र है? वत्सराज के पुत्र है दोस्तों। इस चीज को नोट करके चलना। ग्वालियर प्रशस्ति में इसे कर्ण कहा गया है। आ गया और क्वेश्चन, तो ग्वालियर प्रशस्ति है उसके अंदर कर्ण किसको कहा गया है? किसको कहा गया? नागभट द्वितीय को। मलेच्छों का नाशक किसको कहा गया है? नागभट प्रथम को। दो चीजें, दो क्वेश्चन याद रखना है। इसने परम भट्टारक, महाराजा धीराज व परमेश्वर की उपाधि धारण की। तो परम भट्टारक, महाराजा धीराज व परमेश्वर की उपाधि किसने धारण की? नागभट द्वितीय ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये। ये राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय से पराजित हुआ। तो नागभट द्वितीय गोविंद तृतीय से पराजित हुआ। हारा कौन? नागभट द्वितीय हारा इस युद्ध के अंदर। तो राष्ट्रकूट शासक है आपके गोविंद तृतीय, इसने किसको हराया था? नागभट द्वितीय को। आगे चलिए दोस्तों, आगे देखिए, इसने तुरस को मतलब मुसलमानों को पराजित कर उन्हें कर देने पर विवश किया। तो यह पूछा जा सकता है कि गुर्जर प्रतिहार वंश में ऐसा कौन सा शासक है जिसने जिसने मुसलमानों को पराजित कर या तुरस्कों को पराजित कर उनको कर देने पर विवश किया था? तो वो रहेगा आपका नागभट द्वितीय दोस्तों। कन्नौज को गुर्जर प्रतिहार वंश की नई राजधानी बनाई। कन्नौज को फिर क्या बनाई? कन्नौज है उसको गुर्जर प्रतिहार वंश की नई राजधानी बनाई थी नागभट द्वितीय ने। 833 ईस्वी में गंगा नदी में जीवित समाधि ली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आया हुआ क्वेश्चन भी है। तो दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वंश का ऐसा कौन सा शासक है जिसने गंगा नदी के अंदर जीवित समाधि ली? नागभट द्वितीय दोस्तों, यह है आपका नागभट द्वितीय। आगे चलते हैं मित्रों हम मिहिर भोज की ओर, मिहिर भोज प्रथम की ओर। मिहिर भोज प्रथम दोस्तों 836 से 885 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। नागभट द्वितीय, नागभट द्वितीय के बाद में रामभद्र और रामभद्र के बाद में मिहिर भोज आपके सामने। देखिए दोस्तों मिहिर भोज में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें वो देखिए। रामभद्र के उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी मिहिर भोज प्रथम ने 836 ईस्वी में राजगद्दी संभाली। आपने ऊपर देखा 833 तक, तो 833 ईस्वी में नागभट द्वितीय ने क्या ले ली थी? जल समाधि। उसके बाद 833 से 836 तक रहे रामभद्र, और रामभद्र के बाद में बने उनके पुत्र मिहिर भोज 836 में। प्रतिहार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली व प्रतापी राजा था ये। तो मिहिर भोज, ये मानकर चलो कि ज्यादातर जो क्वेश्चन बनकर आ सकता है वो मिहिर भोज से ही आ सकता है, तो इस चीज को ध्यान से देखना आप। जो गुर्जर प्रतिहार वंश है इसका सर्वाधिक शक्तिशाली और प्रतापी राजा की अगर हम बात करें तो मिहिर भोज का नाम में सबसे ऊपर आता है दोस्तों। मिहिर भोज दो पाल शासकों, समझना है इस चीज को, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन ऐसे ही आता है दोस्तों। यहां पे आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा वो आगे बताऊंगा मैं। मिहिर भोज दो पाल शासक देवपाल और विग्रहपाल का समकालीन था। आगे और देखो, मिहिर भोज दो राष्ट्रकूट राजाओं अमोघवर्ष व कृष्ण द्वितीय का समकालीन था। अब दोस्तों जो पहले क्वेश्चन आया वो कैसे आया हुआ है वो बताऊं आपको। पाल शासक विग्रहपाल का समकालीन गुर्जर प्रतिहार शासक यानी प्रतिहार शासक कौन था, ये क्वेश्चन आया हुआ है मित्रों, तभी आपको बता रहा हूं। विग्रहपाल का, पाल शासक विग्रहपाल के समकालीन प्रतिहार शासक निम्न में से कौन है? कौन है दोस्तों? मिहिर भोज प्रथम, याद रखना दोस्तों। तो ये याद रखने, देवपाल, विग्रहपाल, अमोघवर्ष और कृष्ण द्वितीय, इनके समकालीन कौन था? मिहिर भोज प्रथम था दोस्तों। वैष्णव धर्म का अनुयायी था, इसने आदिवरा व प्रभास जैसी उपाधियां धारण की। ऊपर चलिए थोड़ा सा और बताऊं दोस्तों, जो हमारा मिहिर भोज प्रथम है ना, ये वैष्णव धर्म का अनुयायी था दोस्तों, याद रखना। और इसने आदिवरा और प्रभास जैसी उपाधियां धारण की। कैसी? एक तो आदिवरा और दूसरी प्रभास जैसी उपाधियां हैं वो इसने क्या की है? धारण की है दोस्तों। आगे चलिए, मिहिर भोज ने अपनी राजधानी कन्नौज को बनाई। मिहिर भोज की राजधानी कन्नौज दोस्तों, याद रखना, मिहिर भोज ने कौन सी राजधानी बनाई? कन्नौज को बनाई।
मिहिर भोज के संबंध में जानकारी के स्रोत कौन कौन से स्रोत है उनके बारे में हम देखते हैं दोस्तों। मिहिर भोज के संबंध में जानकारी के स्रोत तीन स्रोत है। पहला है कलहण की राजतरंगिणी, ग्वालियर प्रशस्ति और अरब यात्री सुलेमान का विवरण। तो अरब यात्री सुलेमान का विवरण यहां पर हमारे सामने आ रहा है, मतलब मिहिर भोज प्रथम के समय ही सुलेमान भारत आया है, तभी तो उसने विवरण किया है। तो तीन स्रोत है, तीनों स्रोतों से क्वेश्चन आया हुआ है, आपको इनके बारे में याद रखना है दोस्तों। आगे चलते हैं, थोड़ा सुलेमान के बारे में भी देख लें। अरब यात्री सुलेमान ने मिहिर भोज को अरबों का सबसे बड़ा शत्रु बताया है। क्वेश्चन बनता है, अरबों का सबसे बड़ा शत्रु या मुसलमानों का सबसे बड़ा शत्रु किसको कहा गया है? मिहिर भोज को। किसने कहा है? अरबी यात्री या अरब यात्री सुलेमान ने ऐसा कहा है दोस्तों। और हिंदुस्तान को काफिरों का देश कहा, हाँ, हिंदुस्तान को काफिरों का देश भी किसने कहा है? सुलेमान ने ही कहा है दोस्तों। ये दो चीजें याद रखनी है। मिहिर भोज ने चांदी के द्रम नामक सिक्के चलाए जिनके एक तरफ वराह की आकृति थी दोस्तों। याद रखना, यह क्वेश्चन बन सकता है इस बार कि द्रम नामक चांदी के सिक्के किस शासक के द्वारा चलाए गए? किसके द्वारा? मिहिर भोज के द्वारा। मिहिर भोज को निम्न नामों से भी जाना जाता है, कौन कौन से? अरबों का अमित्र यानी अरबों का शत्रु, इस्लाम का शत्रु, इस्लाम की दीवार। तो ये तीन नाम याद रखने हैं। मिहिर भोज को किन किन नामों से जाना जाता है? अरबों का अमित्र, इस्लाम का शत्रु और इस्लाम की दीवार दोस्तों। यह था हमारा मिहिर भोज। मिहिर भोज के बाद में आगे चलते हैं हम दोस्तों, तो बात करते हैं महेंद्र पाल प्रथम की दोस्तों। महेंद्र पाल प्रथम, मिहिर भोज का उत्तराधिकारी कौन था? महेंद्र पाल प्रथम। 1885 ईस्वी में यह शासक बना और 1910 ईस्वी तक इसने शासन किया दोस्तों। महेंद्रपाल जो प्रथम है आपका, ये विद्वानों का क्या है? उदार संरक्षक था। विद्वानों का उदार संरक्षक कौन? महेंद्रपाल प्रथम दोस्तों। आगे महेंद्रपाल प्रथम के बारे में थोड़ी सी जानकारी और ले लेते हैं। महेंद्रपाल का दरबारी विद्वान था राजशेखर, और राजशेखर तो इतना इंपॉर्टेंट है कि यह मानकर चलो कि यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है आपके। पहला तो यह बनेगा कि राजशेखर, जो विद्वान राजशेखर किसका दरबारी कवि था? महेंद्रपाल का। महेंद्रपाल आपका गुर्जर प्रतिहार शासक है दोस्तों। अब दोस्तों महेंद्रपाल जो राजशेखर है, इसने कुछ ग्रंथ लिखे, वो कौन कौन से हैं? पहला है काव्य मीमांसा, दूसरा है कर्पूर मंजरी, तीसरा है बाल रामायण, चौथा है बाल भारत, पांचवा है भुवन कोश, छठवां है हरविलास। ये छह राजशेखर के द्वारा ग्रंथ लिखे गए और ये ग्रंथ इतने इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इन सभी के एक बार आप नाम जरूर याद रख लें। वापस बोल रहा हूं, साथ बोलें एक बार सभी साथी, काव्य मीमांसा, कर्पूर मंजरी, बाल रामायण, बाल भारत, भुवन कोश, हरविलास। आगे चलते हैं। विद्वान राजशेखर ने अपने ग्रंथों में महेंद्रपाल प्रथम को निर्भय नरेश कहा है। तो राजशेखर, राजशेखर पहला तो क्वेश्चन बता दिया मैंने कि राजशेखर किसका दरबारी विद्वान था दोस्तों, महेंद्रपाल का। अब दूसरा क्वेश्चन है कि महेंद्रपाल प्रथम को निर्भय नरेश किसने कहा? राजशेखर ने कहा दोस्तों। महेंद्रपाल के उपनाम क्या क्या हैं? रघुकुल चूड़ामणि, महिषपाल और निर्भय राजा। ये तीन है जो महेंद्रपाल के क्या है, उपनाम है। और उपाधियां महेंद्रपाल की कौन कौन सी है? परम भट्टारक, परम भागवत और परमेश्वर। ये महेंद्रपाल की है उपाधियां दोस्तों। महेंद्रपाल के आगे चलें तो आता है महिपाल प्रथम दोस्तों। महिपाल प्रथम, महिपाल प्रथम है जो 1912 में शासक बना और 1944 तक ये शासक रहा दोस्तों। जो महिपाल प्रथम है इसके उपनाम क्या क्या है? विनायक पाल और हेरंब पाल। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखना। राष्ट्रकूट नरेश इंद्र तृतीय ने प्रतिहारों को हराकर कन्नौज को नष्ट कर दिया है। यहां पर कन्नौज को अधिकार नहीं किया, कन्नौज को खत्म कर दिया, बिल्कुल नष्ट कर दिया था। किसने? राष्ट्रकूट नरेश था इंद्र तृतीय, उसने उसने हराया किसको? महिपाल प्रथम को दोस्तों, याद रखना। राजशेखर इसे आर्यावर्त का महाराजा धीराज कहता है। राजशेखर जो हमने पहले देखा ना, वो इसको क्या कहता है? आर्यावर्त का महाराजा धीराज। और इंपॉर्टेंट बनता है ये क्वेश्चन, आर्यावर्त का महाराजा धीराज किसको कहा गया? महिपाल प्रथम को। महिपाल प्रथम के समय अरब यात्री अल मसूदी भारत आया था। और अल मसूदी तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। अल मसूदी भारत किसके समय आया? अल मसूदी कहाँ का यात्री था? दो क्वेश्चन बनते हैं। तो महिपाल प्रथम के समय अल मसूदी भारत आया और अरबी यात्री था ये दोस्तों। ये गुर्जरों का अंतिम प्रभावशाली राजा यानी पराक्रमी राजा था महिपाल प्रथम, जो अंतिम ही था। इसके बाद में गुर्जरों का कोई प्रभावशाली राजा सामने नहीं आया दोस्तों। महिपाल प्रथम से आगे हम चलते हैं तो आते हैं दोस्तों राज्यपाल। बात करते हैं राज्यपाल की। राज्यपाल।
1018 ईस्वी में महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया। ध्यान से देखना दोस्तों, यहां पर क्या होगा आपका, आप धीरे धीरे जो आपका गुर्जर प्रतिहार वंश है वो नष्ट की ओर है। तो 1018 ईस्वी में महमूद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण किया था। किसने किया था? महमूद गजनवी ने। और राज्यपाल डरकर भाग गया, हारा नहीं है ये, डर के पहले ही भाग गया वहां से। देखिए आगे, अब ये मरा कहां पर है? चंदेल राजा गंड तथा उसके पुत्र विद्याधर ने आक्रमण कर राज्यपाल को मार डाला। तो राज्यपाल शासक बना, गजनवी ने आक्रमण किया, ये भाग गया, भागा तो चंदेल राजा थे, चंदेल राजा था गंड और उसका पुत्र था विद्याधर, उन्होंने आक्रमण कर राज्यपाल को मार डाला दोस्तों। इसके बाद क्या हुआ? राज्यपाल के बाद में यशपाल क्या बना? शासक बना। और ये गुर्जर प्रतिहार वंश का क्या था? अंतिम शासक था। यह था हमारा गुर्जर प्रतिहार वंश। इससे बार एक क्वेश्चन आपको मिलेगा नहीं, सेकंड ग्रेड हो चाहे फर्स्ट ग्रेड हो, विश्वास बनाए रखें, संपूर्ण इसी प्रकार आपके सामने रखूंगा। लेकिन अभी जाना मत मित्रों, अभी त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में हम अध्ययन करेंगे क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारे सामने रहेगा, त्रिपक्षीय संघर्ष। तो चलते हैं त्रिपक्षीय संघर्ष की ओर। एक बार सभी मित्र है वो क्या करें, इस वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया तो आपसे अनुरोध है मेरा, शेयर कर दें, लाइक कर दें। नए हो, पहली बार चैनल पर आए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों अभी बोल रहा हूं, इसी प्रकार ना कोई चेंज होगा, इसी प्रकार आपको जो नोट्स है उससे संपूर्ण फर्स्ट पेपर यहां पर करवाया जाएगा दोस्तों। त्रिपक्षीय संघर्ष 8वीं शताब्दी के मध्य भारत के तीन कोनों में तीन शक्तिशाली राजवंशों का उदय हुआ था। 8वीं सदी के मध्य दक्षिण में राष्ट्रकूट, पूर्व में पाल, उत्तर में गुर्जर प्रतिहार। दक्षिण के अंदर राष्ट्रकूट हमने पढ़ लिए हैं मीरभोज के समय, पूर्व में पाल, पश्चिम बिहार की साइड में पाल शासक, और उत्तर में गुर्जर प्रतिहार, जिसके बारे में हमने अभी अध्ययन किया है दोस्तों। आगे चलिए दोस्तों, कन्नौज पर आधिपत्य के लिए इन तीनों महाशक्तियों के मध्य संघर्ष को त्रिपक्षीय संघर्ष कहा जाता है। कन्नौज को अधिकार में लेने को लेकर जो तीनों शक्तियां थी, राष्ट्रकूट, पाल और गुर्जर प्रतिहार, इनके मध्य संघर्ष हो गया। तो तीन शक्तियां, त्रिपक्षीय संघर्ष इसी को कहते हैं दोस्तों। इसकी शुरुआत प्रतिहार नरेश, गुर्जर प्रतिहार नरेश थे वत्सराज, जिनके बारे में हमने पढ़ा ना। वत्सराज ने कन्नौज के शासक इंद्रायुध को पराजित करके की। तो यह क्वेश्चन बन सकता है कि जो त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हुआ वो क्यों हुआ? क्योंकि वत्सराज ने कन्नौज का जो शासक थे इंद्रायुध, उनको युद्ध में हरा दिया था।
इस वजह से ये संघर्ष शुरू हुआ एवं अंततः प्रतिहार इसमें सफल रहे। जैसे कि हमने नागभट द्वितीय मीरभोज के बारे में पढ़ा कि धीरे धीरे जो कन्नौज है उस पर अधिकार प्रतिहारों ने ही किया, गुर्जर प्रतिहारों ने ही उस पर अधिकार किया और वहां पर शासन किया दोस्तों। आगे चलिए दोस्तों, प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय ने 816 ईस्वी में कन्नौज के शासक चक्रायुध को हराकर कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया था एवं 100 वर्ष से चले आ रहे इस संघर्ष को विराम दिया। मित्रों एक चीज नोट कर लेना यहां से, नागभट द्वितीय ने कन्नौज में जो शासन किया है उस समय वहां के राजा कौन थे, जब युद्ध हुआ किस राजा को नागभट द्वितीय ने हराया था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। चक्रायुध को हराया था दोस्तों, और चक्रायुध को हरा के कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया था। याद कर लेना इस चीज को। यह था दोस्तों हमारा गुर्जर प्रतिहार वंश। एक बार आप कमेंट करके बता दें मेरे को कैसी लगी आज की क्लास। कल रात 9 बजे नेक्स्ट टॉपिक लेकर आपके सामने मैं आने का प्रयास करूंगा। बस तब तक बने रहे मेरे साथ। आप सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।